AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से एक बहुत बड़ी खुशखबरी की नोटिस जारी हुई है। अब क्या है उसको देखते हैं। चलिए देखिए, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, पिकअप भवन, तृतीय तल, गोमती नगर। ये दिनांक 17 फरवरी 2024 को जारी की गई थी, लेकिन अपलोड जो है आज हुई है, तत्कालीन अभी। ये जेई 2018 की वैकेंसी को लेकर न्यूज है। क्या है अपडेट, चलिए पूरी अपडेट देख लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए देखते हैं। आयोग की आवश्यक सूचना संख्या चौंसठ अब्लिक जीरो छः, कंप्यूटर अनुभाग, परीक्षा 2018 दिनांक 5 अगस्त 2023 द्वारा आयोग के विज्ञापन संख्या जीरो चार परीक्षा अब्लिक दो हज़ार अट्ठाईस, दो हज़ार अठारह, सॉरी भैया, दो हज़ार अठारह सम्मिलित अवर अभियंता संगणक एवं फोरमैन सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2018 के अंतर्गत विभिन्न रिक्त पदों हेतु लिखित परीक्षा के आधार पर अर्हता अभिलेख परीक्षण के लिए चिन्हित कुल 4568 अभ्यर्थियों का परिणाम एवं कटाफ अंक आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया गया था। तदुपरांत उक्त 4568 अभ्यर्थियों का अर्हता अभिलेख परीक्षण 22 अगस्त 2023 से 13 सितंबर 2023 तक आयोग कार्यालय में आयोजित किया गया था। मिस जेई का जो है डीवी हो चुकी थी, लेकिन उक्त अर्हता अभिलेख परीक्षण के अंतर्गत अवर अभियंता कृषि अभिलेख कृषि अभियंत्रण, अवर अभियंता मुद्रण ओवरसियर तथा अवर अभियंता ऑटोमोबाइल के पदों को छोड़कर अवशेष पदों के सापेक्ष लंबवत अब्लिक क्षैतिज आरक्षणवत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित भूतपूर्व सैनिक, महिला श्रेणी तथा विकलांगता की उपश्रेणी पीडी एवं ओएल श्रेणी के विज्ञापित पदों के सापेक्ष उक्त श्रेणी के अभ्यर्थियों की संभावित कमी या अनुपलब्धता के दृष्टिगत माननीय आयोग द्वारा लिए गए निर्णय के अनुक्रम में डीबी के लिए जो है मीन्स अभिलेख परीक्षण हेतु जो है लिखित परीक्षा के स्कोर के आधार पर मेरिट के अनुसार चिन्हित पुनरीक्षित कटाफ के समान अंक प्राप्त वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित करते हुए 910 अभ्यर्थियों की अनुपूरक सूची जो है वह निम्नलिखित कटाफ के अनुसार जो है संलग्न की गई है। चार पृष्ठीय सूची है। कहने का मतलब यही है कि जेई 2018 की वैकेंसी की डीबी जो है वह 4568 अभ्यर्थियों की हो चुकी, लेकिन उसके बाद कुछ श्रेणियों में जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित, भूतपूर्व सैनिक, महिला, विकलांगता की जो उपश्रेणी पीडी और ओएल है, इनमें अभ्यर्थियों की अनुपलब्धता के कारण जो है एक पुनरीक्षित सेकंड कट ऑफ जारी की गई है और इनकी इन्हें डीबी के लिए बुलाया गया है, जिसमें अनुसूचित जाति की जो है कट ऑफ पाँच सौ चालीस दशमलव पाँच जीरो, वहीं अनुसूचित जनजाति की कट ऑफ तीन सौ सत्तानवे दशमलव दो पाँच, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित की कट ऑफ तीन सौ उनचास, तो वहीं भूतपूर्व सैनिक की कट ऑफ एक सौ चौंसठ दशमलव सात पाँच और महिला की चार सौ तिरानवे दशमलव दो पाँच सात पाँच भाई। विकलांगता की श्रेणी जो है उपश्रेणी पीडी के लिए एक सौ बत्तीस दशमलव दो पाँच, तो वहीं ओएल के लिए चार सौ तिरपन दशमलव पाँच जीरो। सूच्य है कि अर्हता अभिलेख परीक्षण हेतु चिन्हित 910 अभ्यर्थियों में से 10 अभ्यर्थियों को प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत बाईस आठ तेईस से तेरह नौ तेईस तक आयोजित अभिलेख परीक्षण कार्यक्रम में बुलाया गया था। कहने का मतलब 910 में से 10 को बुलाया गया था, 900 ऐसे हैं जिन्हें नहीं मौका दिया गया था। और जो अभ्यर्थी डीबी करा चुके हैं उन्हें पुनः कराने की जरूरत नहीं है और इन 900 को जो है डीबी के लिए मौका दिया गया है। और ये अपना अभिलेख परीक्षण हेतु जो है अपना चेक कर लें कि इनके सूच्य है कि उक्त 910 अभ्यर्थियों का अर्हता या अभिलेख परीक्षण दिनांक 26 फरवरी 2024 से आयोजित किया जाना निर्धारित है, जिनके विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट के माध्यम से यथावत पृथक से सूचित किया जाएगा। तो ये कहने का मतलब है सेकंड लिस्ट है जेई की, जिस प्रकार से आप लेखपाल भर्ती में कई तीन तीन लिस्ट देखे, उसी प्रकार से जेई 2018 की वैकेंसी का है। ये है उन 910 अभ्यर्थियों के रोल नंबर जिनको डीबी के लिए बुलाया गया है। इसमें एससी, एसटी और पीएच के ओएल कैटेगरी, दो कैटेगरी को लिया गया है, और पीडी और महिला श्रेणी को, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी है और भूतपूर्व सैनिक इनके हैं, जिसमें से 10 का जो है 10 लोगों ने डीबी में शुरू में ही करवा लिया है। तो उन जो डीबी एक बार करा चुके हैं उन्हें उन्हें जो है पुनः डीबी कराने की जरूरत नहीं है। तो ये थी अपडेट, लेटेस्ट अपडेट। तो जिन लोगों का जो है अभी अब तक तो वैसे इंतजार हो रहा था रिजल्ट का, लेकिन अब इनके डीबी के उपरांत ही रिजल्ट आएगा और इनकी डीबी जो है वह आपको सूचित कर दी गई है।
कि 26 फरवरी से इनकी डीवी होनी है। हालांकि एक से दो दिन में डीवी इनकी हो जाएगी। पृथक से सूचना जल्द ही आयोग ने कहा है इनके लिए जारी करेगा। तो बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। और इसकी पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप चैनल को सब्सक्राइब करके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप आयोग की वेबसाइट से भी आप अपना इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Okay, thank you.